इस पुस्तक में एक बहुत महत्वपूर्ण अध्याय है आपकी जेल की, जब आप प्रभारी हुआ करती थी महाराष्ट्र में, और उसी दौरान Yakub Memon और अफजल कसाब जैसे लोगों का भी मामला सामने आया था, उनकी फांसी की बात। मैं चाहूँगा कि हमारे दर्शकों को ज़रा उस उस दौरान जो मानसिक और जो स्थितियां थी, जिस तरह की तनावपूर्ण स्थितियां थी, पूरे देश का दबाव था, और इसके अलावा जिस तरह के दबाव आ रहे थे कि ये बातें मीडिया तक नहीं जानी चाहिए, इनके फांसी की स्थितियां, उनके बारे में कुछ बताएं कि उस उन हालातों में आपने कैसे फैसला किया।
तो देखिए, जो प्रोसेस फांसी देने का है वो एक बहुत लंबा प्रोसेस जिसमें सेशन कोर्ट फांसी की सज़ा देता है, हाई कोर्ट एग्री करता है, सुप्रीम कोर्ट एग्री करता है, फिर उसमें मर्सी पिटीशन होती है, दया की अर्ज़, वो गवर्नर रिफ्यूज़ करते हैं, फिर प्रेसिडेंट रिफ्यूज़। इतना बड़ा प्रोसेस जब ख़त्म हुआ तब बाय चांस मैं महाराष्ट्र के जो कारागृह विभाग के प्रमुख थी और Ajmal Kasab के फांसी के बारे में हम बहुत थोड़ा ही बोल सकते हैं दोनों फांसी के बारे में, क्योंकि मेन जो है इसका इशू वो सीक्रेट या कॉन्फिडेंशियल है। पर जो मैं शेयर कर सकती हूँ वो इतना है कि Ajmal Kasab की फांसी को बाहर नहीं इसके बारे में चर्चा हो और ये बहुत ही कॉन्फिडेंशियली ऑपरेशन हो, कंप्लीट हो, इसके बारे में शासन का बहुत ही दबाव था। और मैं महाराष्ट्र शासन, महाराष्ट्र कारागृह विभाग, महाराष्ट्र पुलिस, इन सब की प्रशंसा करूंगी क्योंकि आ, मेरे हिसाब से 40 तक के अधिकारियों की संख्या को पता था कि ये होने वाला है। फिर भी देखिए, केवल एक प्रेस रिपोर्टर को रात को ये समझ में आया कि हमने Ajmal Kasab को आर्थर रोड जेल से यरोडा में शिफ्ट किया है। उसने भी ये नहीं कहा, उसे भी ये पता नहीं था कि इसको फांसी देने वाले हैं। तो ये हम, हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ये सिद्ध कर पाए कि भारत में कानून व्यवस्था बहुत स्थिर है, बहुत स्ट्रांग है और हम अगर फांसी देते हैं तो हम पूरा प्रोसेस फॉलो करके देते हैं। तो मैं बहुत अभिमान से कहना मांगूंगी कि ये दो जो फांसी की शिक्षा थी, due process of law and total team work by different departments of Maharashtra और भारत सरकार।